नमस्कार दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया अपना एक महीना पुराना एक जजमेंट से एक रेफरेंस को रिमूव किया है और ये जजमेंट सिक्किम से रिलेटेड था। पूरा इश्यू क्या है ये समझ लेते हैं। हुआ यह था, सबसे पहले आपको ये बताना होगा, सिक्किम के जो लोग हैं या फिर सिक्किम ओरिजिन के जो लोग हैं उन्हें इनकम टैक्स एक्ट से एग्जम्प्ट किया हुआ है। बेसिकली सिक्किम में पर्सनल इनकम टैक्स देने की जरूरत नहीं है। इसका रीजन यह है दोस्तों, देखिए 1975 को सिक्किम यूनियन ऑफ इंडिया के साथ मर्ज हुआ था, तो सिक्किम का ज्योग्राफिकल फीचर्स को समझते हुए, लोगों का सोशल एंड इकोनॉमिक बैकवर्डनेस को समझते हुए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डिसीजन लिया कि इनकम टैक्स एक्ट से सिक्किम ओरिजिन पीपल को एग्जाम करते हैं। तो आज भी ऐसा ही है। उसके लिए इनकम टैक्स एक्ट ऑफ 1961 में एक सेक्शन है दोस्तों, सेक्शन 1026 ए ए ए। पर देखिए ये section 1026 A A A of income tax act 1961 में कुछ लोगों को एक्सक्लूड किया हुआ है टैक्स एग्जम्पशन से। मेरा कहने का मतलब है कुछ सर्कमस्टेंसेस में सिक्किमीज पीपल को जो टैक्स एग्जम्पशन मिलता है ना वो सीज हो जाएगा। जैसे कि अगर एक सिक्किमीज वुमेन एक नॉन सिक्किमीज मैन से शादी करती है तो उनको फिर टैक्स एग्जम्पशन नहीं मिलेगा as per section 10 of income tax act 1961। तो इसको चैलेंज किया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया। इसके अलावा और एक प्रोविजन को चैलेंज किया गया था सुप्रीम कोर्ट में, वो ये था, देखिए सिक्किम इंडिया के साथ मर्ज हुआ था 26 अप्रैल 1975 को, तो section 1026 A A A of income tax act 1961 में उन लोगों को भी टैक्स एग्जम्पशन से एक्सक्लूड करके रखा हुआ था जो 26 4 1975 से पहले सिक्किम में आके सेटल हुए हैं, या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हैं सिक्किम इंडिया के साथ मर्ज होने से पहले जितने लोग सिक्किम में आके सेटल हुए हैं उन्हें भी टैक्स एग्जम्पशन नहीं देता था section 1026 A A A of income tax act 1960। तो बेसिकली इधर section 10 of income tax act 1961 के दो प्रोविजंस को चैलेंज किया गया था। एक प्रोविजन यह है कि अगर एक सिक्किमीज वुमन एक नॉन सिक्किमीज मैन से शादी करती है उन्हें टैक्स एग्जम्पशन नहीं मिलेगा। दूसरा 26 4 1975 से पहले जितने लोग आके सिक्किम में सेटल हुए हैं उन्हें भी टैक्स एग्जम्पशन नहीं मिलेगा। तो ये दोनों प्रोविजंस को चैलेंज किया गया सुप्रीम कोर्ट में। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला ये दोनों प्रोविजंस अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, जितने भी लोग हैं सिक्किम ओरिजिन का उन्हें टैक्स एग्जम्पशन देना चाहिए। मतलब 26 4 1975 से पहले जितने लोग आके सिक्किम में सेटल हुए हैं उन्हें भी टैक्स एग्जम्पशन देना चाहिए, और अगर एक सिक्किमीज वुमन एक नॉन सिक्किमीज मैन से शादी करती है उन्हें एक्सक्लूड नहीं करना चाहिए section 10 of income tax act 1961 से। पर प्रॉब्लम क्या हुआ दोस्तों, भले सुप्रीम कोर्ट ने एक प्रोग्रेसिव जजमेंट दिया सिक्किमीज पीपल के लिए, बट सुप्रीम कोर्ट ने जो वर्ड्स यूज किया अपने जजमेंट में, that were problematic. Supreme court ने क्या बोला था, देखिए, Therefore, there was no difference made out between the original inhabitants of Sikkim, namely the Bhutia Lepchas, and the persons of foreign origin settled in Sikkim like the Nepalis or persons of Indian origin who had settled down in Sikkim generations back. तो बेसिकली सुप्रीम कोर्ट ये कहना चाह रहा था कि 1975 से पहले जितने लोग आके सिक्किम में सेटल हुए हैं उन्हें एक्सक्लूड करना डिस्क्रिमिनेटरी है, पर सुप्रीम कोर्ट ने 1975 से पहले जो लोग आके सिक्किम में सेटल हुआ है या फिर नेपाल से जितने लोग आके सिक्किम में सेटल हुए हैं उन्हें पर्सन्स ऑफ फॉरेन ओरिजिन करके बोला। अब जो नेपाली सिक्किमीज पीपल है उन्हें ये सही नहीं लगा, तो नेपाली सिक्किमीज पीपल के हिसाब से सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें पर्सन्स ऑफ फॉरेन ओरिजिन बोला। इस बात पर उन्हें गुस्सा आया। उनके हिसाब से वो लोग तो सदियों से सिक्किम में आके सेटल हुए हैं, they are Indians, तो इन्हें अगर apex court persons of foreign origin बोल रहा है, इट इज नॉट एक्सेप्टेबल। तो उनका डिमांड ये था सुप्रीम कोर्ट को अपना ऑर्डर से उस रेफरेंस को रिमूव करना है। तो solicitor general of India Tushar Mehta साहब के थ्रू इस मैटर को सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का डिवीजन बेंच तक पहुंचाया गया और अभी सुप्रीम कोर्ट ने अपना ऑर्डर से उस रेफरेंस को रिमूव किया है, People Of Foreign Origin वाला। वैसे मैं आपको बताऊं, section 1026 A A A income tax act 1961 में इंसर्ट किया गया था बाय द फाइनेंस एक्ट 2008, पर उसे रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट दिया। रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट मतलब बहुत पहले से इफेक्ट दिया, अप्रैल 1 1990 से, the date on which IT act was made applicable in Sikkim. तो basically income tax act Sikkim के लिए एप्लीकेबल अप्रैल 1 1990 को हुआ था। तो अप्रैल 1 1990 से ही सेक्शन 1026 ए ए ए को भी इंसर्ट किया गया था by the finance act of 2008। 1990 से पहले सिक्किम के अंदर the Sikkim income tax manual applicable था, which was promulgated by the ruler of Sikkim और चोगिया इन 1948। ठीक है, तो 1948 में सिक्किम के रूलर और चोगिया उन्होंने प्रमुलगेट किया था सिक्किम इनकम टैक्स मैनुअल, वही एप्लीकेबल था सिक्किम के अंदर। अप्रैल 1 1990 से इनकम टैक्स एक्ट ऑफ 1961 एप्लीकेबल होना शुरू हो गया। इधर आपको और एक पॉइंट समझना है दोस्तों, ये जो टैक्स एग्जम्पशन है ना वो केवल पर्सनल इनकम के लिए है या फिर इंडिविजुअल इनकम के लिए है। बेसिकली जब आपका टोटल इनकम कैलकुलेट किया जाएगा उसमें से पर्सनल इनकम जितना है ना उसे एक्सक्लूड करेंगे, समझ रहे हो। और आपका पर्सनल इनकम का जो सोर्स है ना वो सिक्किम के अंदर से होना चाहिए। अगर कोई सिक्किमीज इंडिविजुअल सिक्किम के बाहर जाके काम कर रहा है उनके लिए टैक्स एप्लीकेबल होगा, और एक पॉइंट, सिक्किम के अंदर अगर कोई कंपनी है, फर्म है, ट्रस्ट है, उनके लिए भी टैक्स एप्लीकेबल है। तो ये मत समझ लीजिएगा कि सिक्किम के अंदर इनकम टैक्स एक्ट लगता ही नहीं। तो दोस्तों that's it. वैसे आपको पता होगा सिक्किम को स्पेशल स्टेटस दिया हुआ है as per article 371 clause F of the constitution. आपको यह भी पता होगा कि सिक्किम के अंदर जितने लैंड है उसका ओनरशिप गवर्नमेंट के पास है, चाहे कोई भी इंडिविजुअल का लैंड हो, मर्जर से पहले या मर्जर के बाद में, वो सबका ओनरशिप गवर्नमेंट ऑफ सिक्किम के पास है। और सिक्किम से रिलेटेड अगर कोई ट्रीटी है, एग्रीमेंट है, ये सब में किसी भी कोर्ट का जुरिस्डिक्शन भी नहीं है सिक्किम के अंदर, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट भी हो। पर कुछ स्पेसिफिक कंडीशंस में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इंटरवेन कर सकता है जब सिक्किम से रिलेटेड कोई डिस्प्यूट्स आता है, ट्रीटी, नेगोशिएशन, एग्रीमेंट जो कुछ भी है, ठीक है। तो I hope आपको पूरा इशू समझ में आ गया होगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.